अगर भुपेंद्र सिंह हुड्डा इनको टिकट नहीं दिलवाते तो इनका टिकट कटना लाजमी था। जैसे आपको उदाहरण दे दूं, रानिया विधानसभा से पत्रकार सर्वमित्र कंबोज को टिकट नहीं मिलता, ऐलनाबाद से भरत सिंह बेनीवाल की जगह संतोष बेनीवाल को टिकट मिलता, नारनौंद से जस्सी पेटवाड़ को टिकट नहीं मिलकर वहां पर डॉक्टर अजय चौधरी को टिकट मिलता, करण दलाल की टिकट कटती, राव दान सिंह की टिकट कटती, जयप्रकाश उर्फ जेपी के बेटे विकास सारण का टिकट कटता, परंतु भुपेंद्र सिंह हुड्डा के कारण इन लोगों को टिकट मिली है। यह संख्या 60 से ज़्यादा है। आपको बता दूं कि 90 विधानसभाओं में से 75 से लेकर 78 ऐसी सीटें हैं जहां पर भुपेंद्र हुड्डा ने टिकटें बांटी है, परंतु 60 ये वो उम्मीदवार है जिनका कन्फर्म है कि ये टिकटें हैं जो भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने बांटी है। और 60 भी सीटें थोड़ी नहीं होती दोस्तों, एक नेता के हिसाब से देखें तो 60 सीटें बहुत है। अब बात करते हैं कुमारी शैलजा ने कितनी टिकटें हैं वो बांटी है।
तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे कि भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने किन 60 उम्मीदवारों को टिकट दिलवाया है। अगर भूपेंद्र हुड्डा इन उम्मीदवारों को टिकट नहीं दिलवाता तो इनका टिकट कटना लाजमी था। और इस वीडियो में यह भी बताएंगे कि कुमारी शैलजा ने किन किन उम्मीदवारों को टिकट दिलाया है और रणदीप सिंह सुरजेवाला ने किन किन उम्मीदवारों को टिकट दिलवाया है। तो आइए करते हैं वीडियो की शुरुआत और बने रहिए real farmer family YouTube channel के साथ।
दोस्तों, haryana congress को अगर हम भुपेंद्र सिंह हुड्डा की कांग्रेस कहें तो भी गलत नहीं होगा, क्योंकि haryana congress के उम्मीदवारों की सूची जारी हुई है। उस सूची को देखकर तो यही लगता है कि सभी उम्मीदवारों को भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने ही टिकट दी है। कुमारी शैलजा ने किसको टिकट दिलवाई है, रणदीप सुरजेवाला ने किसको टिकट दिलवाई है, ये भी इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। परंतु उससे पहले हम करते हैं बात भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपने कितने चहेते उम्मीदवारों को टिकट दिलाई है। और दोस्तों, भूपेंद्र हुड्डा के द्वारा अपनी मनमानी से टिकट बांटने का यह सिलसिला सिर्फ इस विधानसभा चुनाव में ही नहीं हुआ है, बल्कि लोकसभा चुनाव में भी ऐसा हुआ था। जैसा आप जानते हैं कि लोकसभा चुनाव में कुमारी शैलजा है वो राहुल गांधी से मिली थी और उन्होंने शिकायत की थी कि हरियाणा के अंदर सिर्फ भूपेंद्र हुड्डा, उदयभान और दीपक बावरिया मिलकर ही टिकटों का बंटवारा कर रहे हैं, ये अन्य नेता को नहीं पूछ रहे कि किसको टिकट देना है किसको नहीं। और सबसे ज़्यादा यहाँ मनमानी कर रहा है वो है भूपेंद्र हुड्डा। और यही अब इन विधानसभा चुनाव में हुआ है। कुमारी शैलजा है वो सोनिया गांधी से मिली और उन्होंने शिकायत की कि भूपेंद्र हुड्डा और उनका बेटा ही टिकटों का बंटवारा कर रहा है। भूपेंद्र हुड्डा और उनका बेटा दीपेंद्र हुड्डा अपनी मनमानी से टिकटें दे रहे हैं। कुछ सीटों पर कुमारी शैलजा, रणदीप सुरजेवाला अड़े रहे, इसीलिए तो कांग्रेस की जो लिस्ट है आने में इतनी देर हुई थी। अब आपको बता दें कि haryana congress के 90 विधानसभा उम्मीदवारों में भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने किस विधानसभा क्षेत्र से किस उम्मीदवार को टिकट दी है, कुमारी शैलजा ने किस उम्मीदवार को टिकट दिलाई है और रणदीप सिंह सुरजेवाला ने किस उम्मीदवार को टिकट दिलाई है। सबसे पहले हम बात करते हैं रानिया विधानसभा की। तो रानिया विधानसभा से भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने द मसला यूट्यूब चैनल के पत्रकार हैं जो सर्वमित्र कंबोज, कुछ दिन पहले ही भूपेंद्र हुड्डा की अध्यक्षता के अंदर कांग्रेस पार्टी के अंदर शामिल हुए थे। उसी सर्वमित्र कंबोज को रानिया विधानसभा से भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। दूसरी सीट आती है डब्बावाली। डब्बावाली विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से अमित सियाग को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलाई है, क्योंकि अमित सियाग है वो मौजूदा विधायक है और भूपेंद्र हुड्डा ने पहले ही हाईकमान को कह दिया था कि हम टिकट बंटवारा करते समय ये बात ध्यान में रखेंगे कि मौजूदा विधायकों को ज़्यादा से ज़्यादा टिकटें देंगे। और डब्बावाली से अमित सियाग मौजूदा विधायक है, उनको ही भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिया है। आपको बता दूं कि अमित सियाग के पिता है वो भूपेंद्र हुड्डा के अच्छे दोस्त है, इसी कारण दोबारा अमित सियाग को यहां से भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाया है। ऐलनाबाद विधानसभा का जिक्र करें तो ऐलनाबाद विधानसभा से कुमारी शैलजा संतोष बेनीवाल को टिकट दिलाना चाहती थी, परंतु भुपेंद्र सिंह हुड्डा चाहते थे कि भरत सिंह बेनीवाल को टिकट मिले और आखिरकार भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने भरत सिंह बेनीवाल को ही कांग्रेस का टिकट दिलवाया है। सिरसा विधानसभा का जिक्र करें तो कुछ दिन पहले ही गोकुल सेतिया है जो भूपेंद्र हुड्डा की अध्यक्षता के अंदर है, कांग्रेस पार्टी के अंदर शामिल हुए थे और अब सिरसा विधानसभा से गोकुल सेतिया को ही भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाया है। कालावाली विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से शीशराम केरवाड़ा को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। रतिया विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने पूर्व विधायक जरनैल सिंह को टिकट दिलाई है और यहाँ पर दो बार चुनाव हारे हुए नेता को टिकट नहीं मिलेगी, वो फार्मूला है वो फेल हो गया। और रतिया विधानसभा से जरनैल सिंह को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट है वो दिलवा दी है, क्योंकि जरनैल सिंह है भूपेंद्र हुड्डा के करीबी हैं, इसलिए भूपेंद्र हुड्डा ने यह टिकट है वो जरनैल सिंह को दी है। यहाँ भी भुपेंद्र सिंह हुड्डा की चली है। टोहाना विधानसभा का जिक्र करें तो टोहाना विधानसभा से भी दो बार हारे हुए उम्मीदवार को टिकट न देने वाला फार्मूला फेल हुआ है और टोहाना विधानसभा से भूपेंद्र हुड्डा ने सरदार परमबीर सिंह को टिकट दिलवाया है। उकलाना विधानसभा का जिक्र करें तो उकलाना विधानसभा से पहले कुमारी शैलजा कह रही थी कि मैं चुनाव लड़ूंगी और ये लिस्ट है जो आखिर तक यानी कि कांग्रेस की आखिरी लिस्ट के अंदर है उकलाना विधानसभा का नाम शामिल हुआ था। कुमारी शैलजा का कहना था कि यहाँ से या तो मैं चुनाव लड़ूंगी या फिर मैं जिस नाम के ऊपर मोहर लगाऊंगी वही उम्मीदवार चुनाव लड़ेगा, परंतु ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पर भूपेंद्र हुड्डा ने नरेश सेलवाल को टिकट दिलवाई है। बरवाला विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से भूपेंद्र हुड्डा ने रामनिवास घोड़ेला को टिकट दिलवाई है। हाँ दोस्तों, बरवाला विधानसभा से भी भुपेंद्र सिंह हुड्डा की खूब चली और उन्होंने रामनिवास घोड़ेला को यह टिकट दिलवाई है। आदमपुर विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से रिटायर्ड आईएएस अफसर हैं जो चंद्र प्रकाश, जिनका यह जिक्र चला था कि उनको नलवा से कांग्रेस टिकट देगी, परंतु भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने आदमपुर विधानसभा से उनको टिकट दिलवाया है। रणदीप सुरजेवाला प्रदीप बेनीवाल को टिकट दिलाना चाहते थे आदमपुर से, परंतु भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने आईएएस चंद्र प्रकाश जांगड़ा को टिकट दिलवाई है।
नलवा विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ पर भी भूपेंद्र हुड्डा की खूब चली और उन्होंने अपने चहेते अनिल मान को टिकट दिलवाई है। हिसार विधानसभा का जिक्र करें तो हिसार विधानसभा से कांग्रेस है जो बजरंग दास गर्ग को टिकट देना चाहती थी, परंतु भूपेंद्र हुड्डा चाहते थे कि रामनिवास राड़ा को टिकट दी जाए और आखिरकार में भुपेंद्र सिंह हुड्डा की चली और उन्होंने रामनिवास राड़ा को ही टिकट दिलवाई है। एक बार तो ये भी खबरें चली थी कि बीजेपी ने सावित्री जिंदल को टिकट नहीं दिया तो सावित्री जिंदल है कांग्रेस के अंदर शामिल हो सकती हैं और सावित्री जिंदल को कांग्रेस है वो टिकट देगी, परंतु ये नहीं हुआ और यहाँ पर भूपेंद्र हुड्डा ने रामनिवास राड़ा को टिकट दिलवा दी है। नारनौंद विधानसभा का जिक्र करें तो नारनौंद विधानसभा भी उकलाना विधानसभा की तरह एक ऐसी सीट थी जिसका फैसला आखिरी लिस्ट के अंदर हुआ है। यहाँ पर कुमारी शैलजा ने पूरा जोर लगा रखा था कि डॉक्टर अजय चौधरी को टिकट देनी है, परंतु भूपेंद्र हुड्डा जस्सी पेटवाड़ की पैरवी कर रहे थे और आखिरकार भुपेंद्र सिंह हुड्डा कामयाब हुए और उन्होंने जस्सी पेटवाड़ को ही कांग्रेस की टिकट नारनौंद से दिलवा दी है। जुलाना विधानसभा का जिक्र करें तो जुलाना विधानसभा से भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने विनेश फोगाट को टिकट दिया है। 3:15 बजे विनेश फोगाट है जो भुपेंद्र सिंह हुड्डा से मिलती है और कांग्रेस पार्टी के अंदर शामिल होती है और शाम को जो लिस्ट जारी होती है उनके अंदर जुलाना विधानसभा से विनेश फोगाट का नाम शामिल था और ये टिकट है जो भूपेंद्र हुड्डा ने दिलवाई है। भूपेंद्र हुड्डा ने विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया को ये कहा था कि आप एक बार राहुल गांधी से मिल आइए और वो दोनों है जो राहुल गांधी से मिलकर आए थे और राहुल गांधी ने भी ये कहा था कि भुपेंद्र सिंह हुड्डा है आपको हरियाणा के अंदर जहां से टिकट दे वहां से आप चुनाव लड़ लेना और आखिरकार भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने विनेश फोगाट को जुलाना विधानसभा से टिकट दिलवा दी। बड़ौदा विधानसभा का जिक्र करें तो बड़ौदा विधानसभा से इंदुराज बालू को भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। हाँ दोस्तों, इंदुराज बालू की इस बार टिकट कट सकती थी, परंतु भूपेंद्र हुड्डा ने इंदुराज बालू को दोबारा टिकट दिलवाई है। पलवल विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से भुपेंद्र सिंह हुड्डा के रिश्तेदार है करण सिंह दलाल। भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने करण सिंह दलाल को ही पलवल विधानसभा से कांग्रेस की टिकट दिलवाई है। महेंद्रगढ़ विधानसभा का जिक्र करें तो भुपेंद्र सिंह हुड्डा के बिल्कुल करीबी खास दोस्त राव दान सिंह को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। हालांकि राव दान सिंह है लोकसभा का चुनाव हार गए थे, परंतु महेंद्रगढ़ विधानसभा से राव दान सिंह को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। यहाँ भी भूपेंद्र हुड्डा की चली है। रोहतक विधानसभा का जिक्र करें तो रोहतक विधानसभा से भारत भूषण बत्रा, बीबी बत्रा को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। लोहारू विधानसभा का जिक्र करें तो लोहारू विधानसभा से भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने राजवीर फरेटिया को टिकट दिलवाई है। मुलाना विधानसभा का जिक्र करें तो मुलाना विधानसभा से वरुण मुलाना की पत्नी है जो पूजा चौधरी, उनको भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने टिकट दिलवाई है।
अंबाला के सांसद चौधरी वरुण मुलाना की पत्नी है जो पूजा चौधरी, भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने यहाँ उनको टिकट दिलवाई है और यहाँ पर भी भुपेंद्र सिंह हुड्डा की चली है। लोकसभा चुनाव में भी भूपेंद्र हुड्डा ने पूजा चौधरी के पति वरुण मुलाना को टिकट दिलवाई थी और अब वरुण मुलाना की पत्नी है जो यहाँ से विधानसभा का चुनाव भूपेंद्र हुड्डा की मेहरबानी से लड़ेगी। कलायत विधानसभा का जिक्र करें तो कलायत विधानसभा से हिसार के सांसद जयप्रकाश उर्फ जेपी के बेटे को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई। यहाँ दोस्तों विकास सारण को कलायत विधानसभा से भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है और हिसार लोकसभा चुनाव में भी जयप्रकाश को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई थी, क्योंकि कुमारी शैलजा गुट चंद्रमोहन बिश्नोई को टिकट दिलवाना चाहते थे, परंतु भूपेंद्र हुड्डा ने साफ साफ शब्दों में हाईकमान को कह दिया था कि यहाँ से जयप्रकाश उर्फ जेपी चुनाव लड़ेंगे और जयप्रकाश को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई थी। और इन विधानसभा चुनाव में भी जयप्रकाश के बेटे विकास सारण को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। जगाधरी विधानसभा का जिक्र करें तो अकरम खान को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलाई है। अकरम खान है वो भूपेंद्र हुड्डा के दोस्त हैं। यमुनानगर से रमन त्यागी को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। दोस्तों ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए इसलिए मैं जल्दी जल्दी वो नाम बता रहा हूँ कि जिन सीटों पर भूपेंद्र हुड्डा की चली और उन्होंने उम्मीदवारों को टिकट दिलवाई है वो नाम है मैं जल्दी पढ़ रहा हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। और आपको बाद में कुमारी शैलजा व रणदीप सुरजेवाला ने किन उम्मीदवारों को टिकट दिलाई है ये भी बताऊंगा। इंद्री से राकेश कंबोज को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। घरौंडा से वीरेंद्र सिंह राठौर को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने राई विधानसभा से जय भगवान अंतिल को टिकट दिलवाई है। जींद विधानसभा का जिक्र करें तो भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने यहां पर महावीर गुप्ता के नाम पर मोहर लगाई और उनको ही टिकट मिली है। बाढड़ा विधानसभा का जिक्र करें तो यहां से भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने सोमवीर सिंह श्योराण को टिकट दिलवाई है। भवानी खेड़ा विधानसभा का जिक्र करें तो यहां से प्रदीप नरवाल को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। कोसली विधानसभा का जिक्र करें तो जगदीश यादव को भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। हथीन विधानसभा का जिक्र करें तो मोहम्मद इस्माइल है वो भी भूपेंद्र हुड्डा गुट के अंदर आते हैं, इसलिए भूपेंद्र हुड्डा ने उनको यहां से टिकट दिलवाई है। पृथला विधानसभा का जिक्र करें तो रघुवीर सिंह तेवतिया हुड्डा गुट के अंदर आते हैं, इसलिए भूपेंद्र हुड्डा ने रघुवीर तेवतिया का नाम है वो फाइनल किया है और पृथला से रघुवीर तेवतिया को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। बड़खल विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से विजय प्रताप सिंह है उनको भूपेंद्र हुड्डा द्वारा टिकट मिली है। बल्लभगढ़ विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से भूपेंद्र हुड्डा ने श्रीमती पराग शर्मा को टिकट दिलवाई है। फरीदाबाद विधानसभा का जिक्र करें तो भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने लखन कुमार सिंगला को टिकट दिलवाई है। तोशाम विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से अनिरुद्ध चौधरी को टिकट दिलवाई गई है। आपको बता दूं कि
जो श्रुति चौधरी है उनकी माता किरण चौधरी है, उन्होंने कुमारी शैलजा को ये कहा था कि कांग्रेस की टिकट है वो अनिरुद्ध चौधरी को नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि यहाँ से मेरी बेटी चुनाव लड़ रही है। और आप ये भी जानते हैं कि कुमारी शैलजा और किरण चौधरी की अच्छी दोस्ती थी, हालांकि वो अब दोनों अलग अलग पार्टियों में है, परंतु इनकी दोस्ती अब भी कायम है। यहाँ पर कुमारी शैलजा ने जोर लगाया था कि अनिरुद्ध चौधरी को टिकट ना मिले, परंतु आखिरकार भूपेंद्र हुड्डा ने अनिरुद्ध चौधरी को ही टिकट दिलवाया है। तिगांव विधानसभा की बात करें तो रोहित नागर भूपेंद्र हुड्डा गुट में आते हैं, इसलिए भूपेंद्र हुड्डा ने उनको यहां से टिकट दिलवाई है। पानीपत ग्रामीण की बात करें तो यहां से सचिन कुंडू को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। अंबाला कैंट विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से भुपेंद्र सिंह हुड्डा है वो उन्होंने प्रमीला परी को टिकट दिलवाया है। अंबाला शहरी विधानसभा का जिक्र करें तो निर्मल सिंह को भूपेंद्र हुड्डा ने यहाँ से टिकट दिलवाई है। हांसी विधानसभा का जिक्र करें तो युवा नेता राहुल मक्कड़ को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। दादरी विधानसभा का जिक्र करें तो मनीषा सागवान को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। थानेसर विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से भूपेंद्र हुड्डा ने अशोक अरोड़ा को टिकट दिलवाई है। गन्नौर विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने कुलदीप शर्मा को टिकट दिलवाई है। कुछ दिन पहले कुलदीप शर्मा को एक मंच के ऊपर भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने यह कहा था कि आप हमें छोड़कर मत जाना, हम आपका पूरा मान सम्मान रखेंगे, और यही मान सम्मान था कि गन्नौर विधानसभा से कुलदीप शर्मा को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। नांगल चौधरी विधानसभा का जिक्र करें तो नांगल चौधरी विधानसभा से भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने श्रीमती मंजू चौधरी को टिकट दिलवाई है। गुरुग्राम विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से भूपेंद्र हुड्डा ने मोहित ग्रोवर को टिकट दिलवाया है। होडल विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से उदय भान को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलाई। हालांकि उदय भान है वो हरियाणा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष है, परंतु फिर भी भूपेंद्र हुड्डा और उदय भान की आपसी सहमति से होडल विधानसभा सीट है वो उदय भान के खाते में गई है। सफीदों विधानसभा का जिक्र करें तो सफीदों विधानसभा से भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने सुभाष गांगुली को टिकट दिलवाया है। रादौर विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से भूपेंद्र हुड्डा ने बिशन लाल सैनी को टिकट दिया है। नीलोखेड़ी विधानसभा का जिक्र करें तो कुछ दिन पहले कांग्रेस में शामिल होने वाले और खासकर भूपेंद्र हुड्डा की अध्यक्षता में शामिल होने वाले धर्मपाल गोंदर को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिया है। असंध विधानसभा से इस बार शमशेर सिंह गोगी की टिकट कट सकती थी, परंतु भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने यह टिकट नहीं कटने दी और असंध विधानसभा से शमशेर सिंह गोगी को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिया है। कलानौर विधानसभा का जिक्र करें तो यहाँ से शकुंतला खटक को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है या दिया है। नूह विधानसभा का जिक्र करें तो आफ्ताब अहमद को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। फिरोजपुर झिरका की बात करें तो मामन खान को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाया है।
पुनाना विधानसभा का जिक्र करें तो मोहम्मद इलियास को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। फरीदाबाद NIT का जिक्र करें तो नीरज शर्मा को भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। बादली विधानसभा का जिक्र करें तो कुलदीप वत्स को भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। झज्जर विधानसभा का जिक्र करें तो गीता बुक्कल को भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाया है। बेरी विधानसभा का जिक्र करें तो रघुवीर सिंह कादियान को भी भूपेंद्र हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। तो दोस्तों ये 60 कांग्रेस के वो उम्मीदवार थे जिनको भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने टिकट दिलवाई है। वैसे तो 90 विधानसभाओं में से भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने 75 से लेकर 78 सीटें हैं वो अपने आप अपनी मनमानी से अपनी मर्जी से बांटी है, परंतु ये मेन मेन 60 वो उम्मीदवार है जिनको भुपेंद्र सिंह हुड्डा के कारण टिकट मिला है। Kumari selja की बात करें तो Kumari selja ने पंचकुला से चंद्रमोहन बिश्नोई को टिकट दिलवाया है और दूसरी सीट उन्होंने दिलवाई है वो है फतेहाबाद की बलवान सिंह दौलतपुरिया को उन्होंने टिकट दिलवाई है। सिर्फ 2 सीटें हैं जो Kumari selja ने अपने मर्जी से दिलवाई है। अब रणदीप सिंह सुरजेवाला की बात करें तो कैथल से रणदीप सिंह सुरजेवाला है वो अपने बेटे आदित्य सुरजेवाला को टिकट दिलाने में कामयाब हुए। दूसरी सीट नरवाना की बात करें तो वहां से रणदीप सिंह सुरजेवाला है उन्होंने टिकट दिलवाई है। उस उम्मीदवार का नाम आपको बता दूं कि उन्होंने वो सीट किसको दिलाई है, तो वो नाम है सतबीर दबलेन। हाँ दोस्तों, नरवाना और कैथल सिर्फ 2 सीटें हैं जो रणदीप सुरजेवाला के हिस्से में आई है और 2 ही सीटें हैं जो Kumari selja के हिस्से में आई है। बाकी सभी सीटें हैं जो लगभग भुपेंद्र सिंह हुड्डा ने बांटी है। हाँ, कुछ सीटें हैं 5 से 7, 8 या 10 सीटें भी हम कह सकते हैं वो है जो कांग्रेस हाईकमान ने अपने हिसाब से दी है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि haryana congress सिर्फ भूपेंद्र हुड्डा की कांग्रेस बनकर रह गई है। अब देखना यह है और यह भी देखना होगा कि इन चुनावों में भुपेंद्र सिंह हुड्डा की अग्नि परीक्षा होने वाली है। भुपेंद्र सिंह हुड्डा haryana congress को इन विधानसभा चुनाव में कितनी कामयाबी दिलाते हैं ये तो आने वाला समय ही बताएगा। परंतु दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। इन्हीं तमाम बातों के साथ आप सबको राम राम, नमस्कार। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, भारत माता की जय।